गाइस, आपका स्वागत है इस चैनल में। मैं हूं आकाश, आप देख रहे हैं peepoye और अब कुछ नहीं छुपेगा। गाइस, कुछ टाइम पहले हमने एक वीडियो किया था एड स्कैम के बारे में, जिसमें हमने डिस्कस किया था कि कैसे कुछ कंपनी जो अपने प्रोडक्ट्स एडवर्टाइज नहीं कर सकती because वो बैंड है एडवर्टाइजिंग से, तो वो कुछ सेलेब्स और कुछ इन्फ्लुएंसर्स को यूज करते हैं इनको मार्केट करने के लिए, वो भी सरोगेट एड्स के थ्रू। उसका रिस्पॉन्स बहुत ही आश्चर्यजनक था because मुझे नहीं पता था इतने ज्यादा लोगों को इस बारे में नहीं पता था, क्योंकि हमारे सोशल एनवायरनमेंट में कुछ चीजें छुपी रहती हैं और इनको ढूंढने के लिए कई बार हमें उसके पॉट होल में कूद के उनको निकालना पड़ता है। ऐसे ही हमारी फिटनेस की दुनिया में भी बहुत ऐसी चीजें हैं जो ढकी छुपी हैं, जिससे प्रोडक्ट्स को मार्केट किया जाए हेल्थ के नाम पे, न्यूट्रिशन के नाम पे, फिटनेस के नाम पे। पर प्रॉब्लम सबसे ज्यादा तब होती है जब जिन सेलेब्स और इन्फ्लुएंसर्स से हम एक्सपेक्ट करते हैं कि वो हमें सही गाइड करेंगे, सही इन्फ्लुएंस क्रिएट करेंगे, वो ही कई बार अपनी बेवकूफ़ी की वजह से या कई बार जानबूझ के पैसों के लिए एक प्रोडक्ट को एंडोर्स करते हैं और गलत इन्फ्लुएंस परोसते हैं। पर जैसे मैंने बोला, अब कुछ नहीं छुपेगा, तो यहां मैं ऐसे ही तीन सेलेब्स और इन्फ्लुएंसर्स की कुछ बेवकूफ़ी वाली स्टेटमेंट्स और उनकी कुछ ऐसी एंडोर्समेंट्स जिनके बारे में कुछ और जानने की जरूरत है, because वो पूरा मार्केटिंग गिमिक में आपके सामने नहीं आता, तो उनको डिस्कस करेंगे। गाइस, ये वीडियो अंत तक देखिएगा और अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी भी वैल्यू मिले तो इसको लाइक और शेयर जरूर करना। और बहुत सारे लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइस, तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और घंटा जरूर दबा दें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आए जब भी एक नया वीडियो अपलोड हो। गाइस, ayushman khurana की जर्नी और उनके कैरेक्टर जो उन्होंने निभाए हैं सिनेमा पे, वो बहुत काबिल तारीफ है। पर ये जो स्टेटमेंट उन्होंने बोली वो उतनी ही स्टूपिड थी। यहाँ जब वो एक फिटनेस इन्फ्लुएंसर के साथ बात कर रहे थे एक पॉडकास्ट में, उन्होंने बोला कि प्रोटीन को डाइजेस्ट, प्रोटीन की एक स्कूप को डाइजेस्ट करने में तीन साल लगते हैं और वो बॉडी में पड़ा रहता है।
Protein shakes are really bad. It takes it takes three years to digest one scoop of protein shake, by the way.
Like, can you elaborate?
It stays in your body.
Can you elaborate?
Takes.
इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता।
थैंकफुली उन्होंने ये नहीं बोला कि जो पथरी होती है इंसान के शरीर में वो इसी पड़े हुए प्रोटीन की वजह से होती है। Guys, but on a serious note, protein की बात करें या प्रोटीन पाउडर्स की बात करें तो it's very very important to understand protein shakes की जरूरत क्यों पड़ती है। Protein is a part of our diet. Protein बहुत जरूरी है हमें लेने के लिए और वो खाने से मिल जाता है। पर कुछ लोगों की जिनकी एक नीड एक स्पेसिफिक होती है, चाहे वो एथलीट हो, चाहे वो क्रोनिक इलनेस से जूझ रहे हैं, चाहे वो बॉडी बिल्डिंग कर रहे हो या मसल ग्रोथ है उनका टारगेट, तो उनको एक एक्स्ट्रा सप्लीमेंट की जरूरत होती है। और इसलिए ये कुछ प्रोटीन शेक्स बनाए गए हैं, स्पेशली वे प्रोटीन जो कि एनिमल बेस्ड है या पी प्रोटीन जो प्लांट बेस्ड है। Whey in fact is very very fast, बहुत जल्दी डाइजेस्ट हो जाता है। तो ट्रेनिंग और रिकवरी और मसल ग्रोथ में उससे बहुत हेल्प होती है। जो आपकी एब्सॉर्प्शन रेट है वो भी फास्ट होता है वे प्रोटीन का। मोस्टली वे प्रोटीन चाहे वे हो चाहे कसीन हो, तीन से सात घंटे में एब्जॉर्ब हो जाता है। तो ये कहना कि तीन साल लगते हैं प्रोटीन को डाइजेस्ट करने में, ये ये अगर पीजे भी है तो बहुत ही खतरनाक पीजे है। हैविंग सेड that, दो हज़ार अठारह में एक स्टडी करी गई थी जिसमें बताया गया था कि बहुत सारे ऐसे प्रोटीन पाउडर्स हैं जिसमें मेटल्स का यूज होता है। तो आपको इसलिए बहुत कॉशियस रहना पड़ेगा कि वो अप्रूव्ड हो कि आप जेन्युइन प्रोडक्ट बाय करें, क्योंकि अगर खराब प्रोडक्ट बाय करेंगे तो वो आपकी बॉडी में तो नहीं पड़ा रहेगा, पर उससे आपकी बॉडी को फर्क बहुत पड़ सकता है, उसके साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और जो ayushman khurana ने बोला, अब तीन साल तो बहुत दूर की बात है, but definitely there is a disease जिससे डिलेड डाइजेशन होता है। इस बॉडी कंडीशन को गैस्ट्रोपोरोसिस बोलते हैं। वो ट्रीटेबल है, पर अगर हेल्दी बॉडी की बात करें, मतलब छत्तीस घंटे में जो भी आप खाते हैं वो निकल जाता है, इधर इन फॉर्म ऑफ यूरिन और फॉर्म ऑफ स्टूल। तो अब आते हैं इसी तरह की सिमिलर स्टेटमेंट जो varun dhawan ने बोली। जब उनका एक इंटरव्यू हो रहा था, उनकी day in the life of Varun Dhawan दिखाया जा रहा था, तो उन्होंने बोला कि भाई आ, वो आइसोप्योर लेते हैं, which is a form of isolate protein, और उन्होंने बोला कि इसमें जीरो परसेंट कार्ब्स होते हैं, मतलब जीरो कैलोरीज।
तरह से है, है क्या और आप कितना?
This is a isopure protein shake, so it has uh, zero carbs in it.
Okay.
And uh, so basically you're taking in zero calories, uh, taking in zero calories, and uh, you're getting twenty-five grams of protein in, in that.
हाँ। Hmm, oh nice.
इसी से पता चलता है गाइस।
इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता।
तो गाइस जरूरी नहीं है जिसकी भी बॉडी हो, जो जिसकी भी एब्स हो, वो वो सब कुछ जानता हो, because mostly इन सब के पीछे कोई ना कोई अच्छा न्यूट्रिशनिस्ट, कोई अच्छा ट्रेनर होता है, and not everybody has time to go through all the theory and maths behind. By the way, one must tell Varun, अगर आप एक ग्राम प्रोटीन ले रहे हैं तो फिर भी आप चार कैलोरीज ले रहे हैं, because एक ग्राम प्रोटीन में भी चार कैलोरीज होती हैं, एक ग्राम कार्ब में भी चार कैलोरीज होती है, एक ग्राम फैट में नौ कैलोरीज होती हैं। बट गाइज कहीं ना कहीं चाहे ayushman khurana ने और varun dhawan ने जो बोला वो अनइंटेंशनल था या इग्नोरेंस की वजह से था, पर जो akshay kumar ने करा वो बहुत ज़्यादा शॉकिंग और सरप्राइजिंग था। akshay kumar ने बहुत ऐसे रोल्स किए हैं जिन्होंने मुझे बहुत इंस्पायर किया, because he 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 does the role which nobody else does, and whenever you see him you always find him fit from the word go. और uh, उनका जो रूटीन है उससे इंस्पिरेशन मिलता है, रात को जल्दी सो जाते हैं, सनसेट के बाद नहीं खाते, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, जो कि बहुत इंस्पायरिंग है। बट हैविंग सेड that, जब उन्होंने एक एच टी इवेंट के लॉन्च में ये बोला कि वो uh, वो नहीं पसंद करते ये जो आजकल यंगस्टर्स ये जो प्रोटीन शेक्स लेते हैं,
खास करके हमारे यंगस्टर्स में एक जो चल रहा है वो है ये, मैं उसके बहुत अगेंस्ट हूँ, वो है वो protein shakes and steroids and
Creatine, B C A.
ये सब चीज़ें जो भी हैं, ये पता नहीं क्यों लेते हैं।
पहले तो इन चीज़ों को, दोनों चीज़ों को, स्टेरॉइड्स और प्रोटीन शेक्स को एक स्टेटमेंट में बोल देना that he doesn't like it, that is not right, because दोनों में बहुत डिफरेंस है। पर ये बोल देना कि बी सी डबल ए या सप्लीमेंट्स या कसीन और और जितने भी प्रोटीन शेक्स हैं ये सारे गलत हैं, और उसके बाद ठीक एक साल बाद because आपको पैसे मिल रहे हैं, आप ऐसा ही एक प्रोटीन शेक एंडोर्स करते हैं, तो वो बहुत शॉकिंग होता है। स्पेशली ऐसा प्रोटीन शेक जो कि एक एनर्जी ड्रिंक ज्यादा है और प्रोटीन पाउडर कम है या प्रोटीन सप्लीमेंट कम है। Guys, अगर आप कंपैरेटिव स्टडी देखेंगे किसी भी ऐसे प्रोडक्ट की, that is mostly an energy drink, because आप देखेंगे सेम पैकिंग में, सेम सर्विंग में जो इतना अमाउंट ऑफ प्रोटीन आपको मिल रहा है in this kind of a drink versus अगर आप वे प्रोटीन आइसोलेट की बात करें या आप कॉन्सेंट्रेट की बात करें, वे वे स्टैंडर्ड की बात करें, ऑन का ले लीजिए, मैंने यहाँ माई प्रोटीन का आइसोलेट लिया, तो इन तीनों को कंपेयर करें तो आप देख लेंगे कि आपको पैसे उतने ही देने पड़ रहे हैं। इनफैक्ट अगर आप स्टैंडर्ड लेते हैं, जो ऑन का मैं यूज करता था जब मैं बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्टली ट्रांसफॉर्मेशन कर रहा था, उसमें जो पैसे हैं वो भी आपको कम देने पड़ रहे हैं, जो प्रोटीन की मात्रा है वो भी अच्छी है। इनफैक्ट अगर प्रोटीन प्लस की बात करें, ठीक है वो उसमें प्रोटीन है, पर it's still not a protein drink. Main problems इसमें ये है कि जिस तरह इसको मार्केट किया जा रहा है, ये बोल के कि भाई प्रोटीन सप्लीमेंट, आपकी प्रोटीन की इतनी रिक्वायरमेंट होती है और प्रोटीन की रिक्वायरमेंट पूरी करने में देखा तो नहीं, क्योंकि जैसे akshay kumar बोलते हैं, because आप नॉर्मल डाइट से आप आप वो सब चीजें ले सकते हैं, तो बिल्कुल that's true.
माँ का घर का खाना भूल गए हैं, दूध पीना भूल गए हैं, दही, लस्सी, रोटी, ये सब चीज़ें भूल गए हैं।
Because जिन लोगों को नीड नहीं है उनके लिए प्रोटीन प्लस बिल्कुल बेकार है, because आप नॉर्मल फूड डाइट से भी उतना प्रोटीन ले सकते हैं जितना आपको डेली डाइट में चाहिए, पर आपको एक रिच सोर्स ऑफ प्रोटीन के पास ही जाना पड़ेगा अगर आपको एक स्पेसिफिक नीड के लिए चाहिए। और अगर आपकी स्पेसिफिक नीड नहीं है तो why to why to spend that money and why to even get protein plus kind of a drink.
इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता।
तो Akshay Kumar यहाँ जो एंडोर्स कर रहे हैं, मुझे नहीं लगता कि वो इग्नोरेंस की वजह से कर रहे हैं, but having said that I will still give him a benefit of doubt, because when these guys do the contract, उनको जो स्टोरीज बताई जाती है, maybe Akshay Kumar didn't have time, but मैं तब भी ये बोलूंगा कि अगर आप कोई एज अ सेलेब या इन्फ्लुएंसर कोई भी अगर आप ब्रांड एंडोर्स कर रहे हैं तो उसके बारे में पूरा आपको ए टू जी समझना चाहिए।
आपने कहानी इतनी बार, मैंने गोल्ड की कहानी इतनी बार सुन ली है, मैंने करीबन ना करीबन अठारह बीस बार इसकी पूरी स्क्रिप्ट बार बार पढ़ी है।
You should spend some good time. ये नहीं कि आप आप मूवी शूटिंग कर रहे हैं, प्रमोशंस कर रहे हैं, साथ साथ में आपने एक ब्रांड डील कर दी और आपके मैनेजर ने बोल दिया कि भाई इसमें सब ठीक है, हमने चेक कर लिया। नहीं, आपको you should personally be invested अगर आप कोई चीज़ एंडोर्स करते हैं, स्पेशली हेल्थ रिलेटेड, जब स्पेशली आप एक हेल्थ आइडल रह चुके हैं और आप बात करते हैं you know nutrition की, you know you are really fit guy, people look up to you, then the responsibility further increases. But मैंने देखा है गाइस, जैसे ये लोग सरोगेट एड्स करते हैं, जब पान मसाला की हो, इलायची के नाम पे, या अल्कोहल की हो, सीडीज के नाम पे, so what else can you expect from them. और और क्या सबसे बड़ी प्रॉब्लम इसलिए भी होती है because जब मेडिसिन साइट्स पे ये एक तरह से हेल्थ सप्लीमेंट करके बेचा जाता है तो लोगों को शायद ये भी नहीं समझ में आता कि वो भी एक सरोगेट एड की तरह ही लगता है ना, because लोगों को नहीं पता चलता कि actually this is just a taste inducing drink, energy drink, this is not for protein. तो वहाँ एक और प्रॉब्लम है, आप कहीं ना कहीं एक तरह से उस मार्केटिंग गिमिक को और ज़्यादा फैला रहे हैं और उसका फायदा उठा रहे हैं अपनी सेल के लिए। तो that is also I think very big issue. At least हम लोग यहाँ अवेयरनेस फैला सकते हैं, हम लोग यहाँ इन चीज़ों के बारे में बात कर सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं, जिससे more and more social awareness can happen. And that is the whole idea behind this video guys. It's not intent to give any kind of hate to anybody, but हाँ, अगर मैनिपुलेशन होगी तो जैसा मैं हमेशा बोलता हूँ, यहाँ कुछ नहीं छुपेगा। If you found any bit of value in this video तो जरूर लाइक करिएगा, शेयर करिएगा इस वीडियो को, और जरूर अपनी प्रतिक्रिया दीजिएगा कि क्या कुछ ऐसी चीजें हैं जिनके एड्स देखकर आपको लगा कि wow this is very good, मैं बाय करूंगा, बट आपको बाद में रियलाइज हो नहीं यार वो वैसा प्रोडक्ट नहीं है, उसकी क्वालिटी वैसी नहीं है, या जो आपको मार्केट किया जा रहा था वैसा नहीं है। तो जरूर बताइएगा आपका क्या विचार है लोगों के बारे में। गाइस, मैं ऐसी वीडियोस लाता रहूंगा जिससे जो भी छुपा है, जिसको मैं डिग करके आपके सामने प्रस्तुत करता रहूं, जिससे हम लोग अवेयर होते रहें as a society, as a P family. तो गाइज आपका सपोर्ट चाहिए मुझे, because ऐसे वीडियोस को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे तभी ये जो मैसेज है, ये चेंज एनेबल होगा, for which I completely rely on you guys. Guys अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो जरूर करें। मैं अपनी रियल लाइफ की कुछ अपडेट्स वहाँ देता रहता हूँ, सारे स्पॉयलर्स, सारे अपडेट्स, बी टी एस, सबकी इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ से मिल जाती है। और ऐसे ही वीडियोस देखते रहने तो सब्सक्राइब जरूर करना, घंटा जरूर दबाना, और मैं ऐसी वीडियो में फिर से मिलूंगा। आप देख रहे हैं peepoye, यहाँ कुछ नहीं छुपेगा। शब्बा खैर, खुदा हाफिज़, सत श्री अकाल, राम राम, cheers and good bye.